चलिए अब हम यहां पर देखने वाले हैं PHP के अंतरगत दो चीजे एक तो इको है और एक है प्रिंट देखें दोनों का मतलब होता है मतलब काम क्या होता दोनों का एक ही होता यहने की आउटपुट के जो हम मटेरियल जो भी प्रिंट करते हैं जैसे मान लिजी च्रिंग करना या फिर बेंट में प्रिंट करना है तो हममें ऑंपुट में Show या तो प्रेंट ले नपढ़ता दोनों इंतर क come देखेंगे नहीं होग में हम को प्रेंट दोनों के अंतरकत करना तो यह हम जो है कमेंट से इसको बाहर निकाल देते हैं तो आप देखे यहां पर यहां देखे आपको ध्यान देना होगा एच टू लिखे हैं और एच टू देखे डवल कोट के अंतर हमने एच टू लिखे और उसके अंदर प्येच पी इस फन इस प्रकार लिखे और लागा देह siya का हमने देखे आई एम अबावट टू लर्न बट करते हैं फिर उसके बार देखे डीस का छॉत लिखे पीलामिट्र आप से लागाना जरूर है झाले हमने सेमिकॉलन कों कुन कर दी यानी की हम बल्टि छिंग को इस प्रकार अगर उन्कर करना है तो हम कॉमा लगा के कर सकते हैं परंतो यह दिए बैरेवल की वैलू जैसे मान लीजिए दो बैरेवल की वैलू आपको प्रिंट करना है तो आप क्या करोगे यहां पे आपको कॉमा की जएकर डॉट लगाना पड़ेगा ठीक है तो यह चीज हम जो है इसको रन करके देखते है इसको सेप कर दिए और इसको रन करने के पहले आपको जैम को स्टार्ट करना पड़ेगा यहां देखिए और आपको यहां पर अपाचे स्टार्ट करना पड़ता है यह स्टार्ट हो जाता है इसके बाद आपको माइस्कुल को स्टार्ट करना पड़ेगा ठीक है जब दोनो host type करता हूँ local host के पाद एक slash लगाते है ssw हमारे folder का नाम और फिर practice.php प्रकार कर सकते हैं तो आप देखिए php is fun उसके आध हेलो वर्ड I am about to learn php this string was made with multiple parameters तो आप यहां देखिए हमने एक दो ग्तर और यघ्मे देखा है ऐसी कर देखिए फिर से comment लाइन कर देते हैं पहर से डिस्प्ले करते हैं तो हिए चमेंट है में क्मेंट से हम आदे डावायत इसकंकार और लिए और आप देखें ग्यावल लिए प्रक्राइब किसे नामसे लिए लगाते हैं धि तीसरा बेरेवल लिए टीएक्सटी टू और इसमें हमने एससज़ड़ू एजूकेशन को स्टोर करा दिये तीसरा बेरेवल लिए एक्स जो की फाइब वैल्यू को रखता है और वाई लिए जो की फॉर वैल्यू को रखता है अब आप यहां देखिए एको हमने जब करने के लिए हमने क्या लगा है डॉड यानि की यहां पर देखने को मिला है स्टिंग को जोडने का ठिक इसके लाबाद दूसरा फिर एच्टू को क्लो़ करना तो यह टेक्स्ट वन यानि की यह लगन पीछल प्रिंट का देगा नेग्स्ट जो वैरेवल है मतलब नेग्स् करेगा फिर इसका थर्ड जो है दोनों को प्लस करेगा एक्स और यह निकि डौलर का सइंच लगा के एक्स फिर प्लस डॉलर का साइं लगा तो यहां पर बेलो जाएगी नाइट चली इसको हम रॉन करके देखते हैं और यहां जाकर इसको रिफ्रेस करते हैं तो आप यह हमने पहली चीज देखें only text को print करना और दूसरी चीज देखें वेरेवल को print करना देख लिए अठीक है यह समझ में आ गया होगा आपको उसके अलावा अब बात करते हैं हम नीचे चलें तो देखी यहां पर जो print statement है वह देखते हैं text के साथ में तो print statement यहां पर इसको comment line से मैं बहर कर देता हूं और यहां देखे print करके लिए h2 में PHP is fun कर दिए और फिर हमने h2 को close कर दिए जैसे हमने उसमें लिए थे echo में फिर hello world कर दिए और फिर thirdly I am about to learn PHP तो echo ज्यादा fast काम करता है तो दोनों के बारे हम भी theory भी देखेंगे यहां पर रन करके देख लेते पहले चलिए यह देखिए PHP is fun hello world I am about to learn मतलब echo जो काम करता था वही प्रिंट काम कर रहा हला कि echo ज्यादा best है ठीक है इस प्रकार से देखिए पहले में हमने learn PHP store कराया दूसरे में SSW education और तीसरे में 5 प्लस 4 को यहां पर कराया प्रिंट तो देखिए यहां पर h2 का अंतरगत पहला आगया txt1 यानि learn PHP study PHP at SSW education और third में हमने total कर दिए तो जैसा हमने echo में कराया थे वैसे यहां पर यह काम करेगा तो आप देखिए यह इसका output आ गया तो दोनुए चीज आपको यहां पर clear हुई होगी यानि कि हमने यहां पर क्या करा है जो variable है यहनि कि text और variable दोनों को print करा है echo और print statement के साथ में चलते हैं अब आपस यहां पर तो echo statement के बारे हम थोड़ी और जान लेते हैं echo के इस्तेमाल php में statement को output में display करने के लिए जाता है यह हमने देखे echo statement में एक से ज़्यादा parameters कॉमा और डॉट यह separate और जो है पास किये जा सकते हैं ठीक है बहुत सारी चीजी यहां पर प्रिंट की जा सकती echo जो है प्रिंट से ज़्यादा गती यह निकि echo की speed तेज होती है प्रिंट के अपेक्षा एक कोई value को return नहीं करता है परनतु print value को return करता ठीक है यह को parenthesis के साथ इस्तमाल किया जाता है ठीक है और या उसके बिना भी इस्तमाल किया जाता है दोनों चीज हमको देखने को मिलती है जैसे कि हमने अभी देखे ते देखे पी पी सुरू करे पी बंद कर दी अंदर हमने देखे चार एको लिए थे तो जो कि हम जोड़कर प्रेंट करा दिये ठीक है फिर प्रेंट के अगर बात करें तो प्रेंट का इस्तमाल भी आउटपूट को डिस्पले करने के लिए जाता है और प्रेंट स्टेटमेंट में एक से ज्यादा पैरमिटर्स को पास नहीं किया जाता जबकि वहां पर बहुत सारे पैर यहां पर तीन चीजे हमने प्रेंट करें हैं जो कि प्रेंट हो चुकी थी और बहुरस हां चार लिया है जो कि हम यहां पर प्रेंट कर सकते हैं यह कुछ हद तक जो है इको के जैसे ही देखने को मिलता है परन्तु कुछ जो है इसमें डिफरेंस भी नज़र आता है ठीक तो यह तो बात हो गई हमारी किसकी statement इको की अब बात कर लेते हैं constant की constant का मतलब क्या होता है constant मतलब होता है fixed value जैसे देखिए हमने variable लिये थे variable को हम runtime पे भी बदल सकते हैं परन्तु constant जो है static होता है static मतलब इसको बदला नहीं जा सकता तो एक keyword होता है जिसको बोलते है define तो define keyword के माद्ध हम से जो है इसको हम क्या कर सकते हैं जैसे कोई अन्य लेंग्विज के अगर बात करें जैसे की वीवी.net की बात करें या फिर और कोई अधर लेंग्विज की बात करें तो यहां पर हम जो है इस प्रकार से जैसे हमने लिखे const करके इस प्रकार define किया जाता था जो constant है परन्तु जो PHP है उसके अंतरगत आपको define keyword के साथ में यह देखने को मिलेगी चलिए देख लेते कुछ चीजे constant की value change नहीं की जा सकती यह fixed होती यह रन टाइम पर change की जा सकती बिलकुल नहीं PHP constant के लिए define function का इस्तमाल किया जाता है और define function पर दो या तीन पैरामिटर्स होते हैं पैरामिटर्स का मतलब होता है जो कोश्टक लगाते हैं हम देखिए इसके अंदर कुछ जो value है वो देते हैं या variable देते हैं उनको बोलते हैं parameters ठीक है अब देखिए PHP में constant को कैसे create करेंग यानि कि जैसे मान लीजे हम एक constant लेंगे greeting तो यह constant का नाम हो गया value का मतलब होता है constant की value हम क्या देना चाहरा है यहां पर उसका रहता है और अगर हम in sensitive में true देते हैं true pass किया जाता है तो यह कहोगा case sensitive जैसे मान लीजे यहां पर मैं यह greeting define करता हूं और कहीं अधर जाखे मैं उसको ऐसे call कर लेता हूं ठीक है इस प्रकार से ठीक है यह देखिए मैंने capital में call किया हूं तो यहां पर small define किया गया है अगर capital में call करते तो नहीं आएगा परन्तु यदि जो case in sensitive में अगर true देते हैं तो क्या होगा यह जो है इस प्रकार से भी call किया जा सकता है और इस प्र देखते हैं PHP शुरू किये PHP को end कर दिये और यहां पर हमने comment line ले लिए case sensitive constant है यह case sensitive को मतलब जैसे capital में लिए है greeting तो capital में हमको call करना पड़ेगा और अंदर value लिए थे welcome to SSW जब भी greeting को call किया जाएगा तो इस टिंग आपकी print हो जाएगी screen पर और define जो है keyword है किसके लिए PHP को define करने के लिए ठीक है अगला चलते हैं यहां देख सकते हैं case sensitive जो constant लिए है यहां पर हम देखें तो इसके लिए हमको third जो parameter है वो define करना होता है जैसे कि define keyword हमने लिए किसके लिए constant के लिए और यहां पर हम देखें तो हमने greeting नाम का एक constant लिए और अंदर string को store कर दिए अंदर string को store करा है और last में एक parameter लिए true और true जब लेते हैं तो यह greeting अगर capital में लिए तो small में भी call किया जा सकता है और small में लिए तो capital में भी तो इस प्रकार से true लेने पर यह change नजर आता है इसके अलाब हम constant array भी हम देख लेते हैं आगे हम practical करके देखेंगे जैस square bracket बोलिए double quote के अंदर value value दे दिए फिर दूसरे double quote के अंदर दूसरी value तीसरे double quote के अंदर तीसरी value और सबके बीच में separate करने के लिए comma लगाए और last में जो square bracket उससे बंद करे जो parenthesis सुरू हुआ था तो उसको बंद कर दिए और semicolon से यहाँ पर close कर दिए फिर echo करके हमने car को zero करा है तो कौन सी value print होगी alpha Romeo ठीक है और अगर हम यहाँ पर car one करते हैं तो क्या print होगा PMW और car two करते हैं तो ट्वेटा प्रिंट होगा तो यह चीज हमको देखने को मिलती है इसके अलाब़े एक चीज और देखने मिलती है constant r global तो देखिए define करके हम अगर greeting लेते हैं फिर welcome to SSW यहां पर ले लेते हैं तो यह value कहां चली गई greeting में और फिर एक function लिए function का नाम है my test और function में हमने print कर दी greeting तो जब भी function को call के जाएगा my test तो क्या print होगा welcome to SSW ठीक है चलिए हम चलते हैं VS code में तो data type तो हमने already देख चुके थे ठीक है यहां पर हम constant को देख लेते हैं ठी यहां देखिए constant की बात करते हैं देखिए मैंने पहले से यहां पर लिख कर रखा हूं इसको मैं string से मतलब यहां पर comment से बाहर कर देते हैं देखिए हमने डिफाइन करके greeting लिए और यहां welcome to SSW एजुकेशन लिए तो welcome to SSW एजुकेशन कहां चले है greeting में जब हम greeting को call करेंगे तो capital है तो capital को ही call किया जा रहा चलिए हम यहां पर browser में चलते हैं और इसको run करते हैं तो welcome to SSW एजुकेशन किस से आया है यह किस से define मतलब जो हमने लिए है constants है देखिए यहां पर हम जो है PHP constant array को अपयोग करके देखते हैं जैसे हमने यहां define लिए define के अंतर रगत कार नाम स से हमने के लिए constant और फिर कॉमा लगा हमने square bracket के अंतर का तीन लिए alpha Romeo BMW Toyota सब में double code लगा है और सब में separate करने के लिए comma लगा है ठीक है और उसके आद हमने semicolon से इसको close कर दियो call करने पर हमने zero करे हैं ठीक है तो हम इसको run करके देखते हैं यहां पर जैसे हम इसको run करते हैं तो run करने बाद अगर देखें यहां तो alpha Romeo आ रहा है और अगर यहां पर हम करते हैं क्या जैसे मान लेजे हम VS code में गए और यहां जाकर हम 1 करते हैं ठीक है कार बचले वन और यहां जाकर refresh करते हैं तो BMW आएगा और अगर कार यहाँ पर two करते हैं तो क्या आएगा यहâं पर लेते हैं true value कभी-कभी यहां पर support नहीं करता है और अगर support करता है तो यह greeting को small में भी यहां पर call कर सकते हैं true जो parameters है जैसे यहां पर देखें यह true जो है कभी-कभी support नहीं करता है मतलब किसी-किसी जो विंडोस में या फिर सॉप्टेयर के बात करता तो ग्रीटिंग हमने लिए कैपिटल में स्मॉल में अगर कॉल करेंगे तो ट्रू लेने पर यह कॉल हो जाएगा इसके अलावा हमने कॉंस्टेंट एरे को प्रियोग करके देख लिए और जो वाले हैं वह ऑपरेटर के भारे में पढ़ेंगे ठीक है अगर कोई दिखकर है तो आप मुझे कमिंट बॉक्स में बता सकते हैं